दोस्तों शेहनास कौरगिल और मारीटा शुकला को लेकर इस वक्त की दिल दहला देने वाली खबर सामने आ रही है जी हाँ दोस्तों मारीटा शुकला को हम एक मजबूत और दिलेर महिला के रूप में जानते हैं लेकिन पिछले दिनों कुछ ऐसा हुआ की यही स्ट्रॉंग लेडी फूट फूट कर बच्चों की तरह रोने लगी हर कोई ये देखकर काफी हैरान था की जो रीटा शुकला अपने इकलोते पुत्र सिधार्त शुकला की मृत्यू के बाद और उसके संसकार के समय भी बिल्कुल नहीं रोई वो आज इस तरह से कैसे बच्चों की तरह फूट फूट कर रो रही हैं दोस्तो आज से पहले किसी ने भी रीटा शुकला को इस तरह रोते हुए नहीं देखा था इसलिए उन्हें इस तरह से रोता देख कर हर कोई हैरान और परेशान था ये मौका ही कुछ ऐसा था कि माता रीटा शुकला अपनी आखों के आशु नहीं रोप पाई दोस्तों बात कुछ दिन पहले की है जब सिधार्थ की आत्मा की शांती के लिए रीटा शुकला के घर पर शांती पूजा करवाई गई तो उस समय पूजा और शांती पाठ के दोरान सिधार्थ की लाइफ से रिलेटेड 10 मिनट का वीडियो वहाँ पर शांती पाठ के समय चलाया गया तो सिधार्थ का ये वीडियो देखकर शांती पाट और पूजा में शामिल हर इंसान भावुख हो उठा और सबकी आखे नम थी मातारीटा शुकला भी सिधार्थ का ये वीडियो देखकर दोस्तों काफी भावुख हो गई और अपनी आखों से बहते समुद्र को रोक नहीं पाई और उन्होंने अपनी आखों से आशुओं को रोकने की काफी कोशिश की लेकिन आशु थे की रुकने का नाम ही नहीं ले रहे थे शेहनाज गिलभी उस टाइम वहाँ शांती पाठ और पूजा में शामिल थी उनकी भी आखे सिधार्थ की ये वीडियो देखकर भर आई फिर क्या था दोस्तों जो भी इंसान उस शांती पूजा पाठ में महजूद था वे भावुक हो गया और अपनी आखों से आशु पोचता ही दिखाई दिया दोस्तों इतना ही नहीं शेहनाज गिल भी माता रीटा शुकला जी के पास गई और उन्हें चुप कराते हुए गले से लगा लिया कुल मिला कर उस जगे का महौल काफी गमगीन और भावुकता भरा हो गया बड़ी मुश्किल से सबने खुद को सिधार्थ के गम से निकाला था लेकिन उस दिन शांती पूजा पाठ में फिर से सिधार्थ की यादे ताजा हो गई और अपने जजबातों पर काबू पाना सब के लिए कठिन हो गया फिर से माता रीटा शुकला ने हर मंच पर खुद को काफे स्ट्रॉंग रखा लेकिन उस दिन शांती पूजा पाठ में वो खुद को रोक नहीं पाई और ना वो अपने आंसों को रोक पाई इससे पता चलता है कि मा आखिर मा ही होती है मा का हिर्दे मा का ही होता है जिसमें अपने बच्चों के लिए अपार प्यार और असनिह छुपा होता है और मा रीटा शुकला भी चाहे कितना भी स्ट्रॉंग महिला क्यों नहीं सबसे पहले वो एक मा है वेल दोस्तों आपको क्या लगता है कि माता रीटा शुकला जी एक स्ट्रॉंग महिला है या नहीं जो भी आपको लगता है दोस्तों कमेंट जरूर कीजिएगा साथ ही ये भी जरूर बताईएगा दोस्तों क्या शेहनास गिल और मा रीटा शुकला का साथ हमेशा बना रहेगा या ये जोड़ी तूट जाएगी क्या लगता है आपको जो भी आपके विचार है जरूर कमेंट करके बताईएगा दोस्तों हम तो चाहते हैं कि हमेशा मा रीटा शुकला और शेहनास कॉर्गिल यूँ ही साथ रहें क्योंकि हमें तो ये जोड़ी बेहत पसंद है वेल आपको जो भी लगता है जरूर कमेंट कीजिएगा क्योंकि दोस्तों आपके कमेंट और आपके विचार और आपके सपोर्ट ही हैं हमारे लिए जो हैं स्ने हैं प्यार हैं तो दोस्तों मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में लेटेस्ट अप्डेट के साथ तब तक के लिए बबाए दोस्तो and thank you for supporting us.